दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel trade for profit में। और यहाँ पर उम्मीद करेंगे कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से ट्रेडिंग को एंजॉय कर रहे होंगे, कर रहे होंगे, कमा रहे होंगे, गवा भी रहे होंगे, सब कुछ कर रहे होंगे, सीखने की कोशिश कर रहे होंगे पूरी पूरी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं शॉर्ट में थोड़ी सी ये अपडेट करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर मैंने नाम को हाइड किया हुआ है जिस Cryptocurrency के बारे में यहाँ पर प्राइस की अपडेट है। उससे पहले यहाँ पर बोलना चाहूँगा कि जो लोग नए हैं, पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, ताकि नेक्स्ट टाइम हमारे द्वारा दी जा रही जो भी अपडेट्स है वो लगातार आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को 500 प्लस लाइक से ज़्यादा करना, ताकि यूट्यूब को भी ये समझ में आए कि हाँ इस चैनल के कंटेंट में दम है, ठीक है, और यहाँ पर इसको इतने सारे लाइक्स मिलते हैं। तो थोड़ा सा वीडियो देखो, वीडियो देखते हो आप लोग, काफ़ी तारीफ़ करते हो मेरी, काफ़ी मुझको अप्रिशिएट करते हो, उन सबका बहुत तहे दिल से धन्यवाद। लेकिन यहाँ पर आपको भी ये फ़र्ज़ बनता है कि आप भी चैनल को आगे बढ़ाने में सहयोग करो, ठीक है। और एक स्कैमर घूम रहा है मार्केट में, हालांकि मैंने कमेंट को वो पहले वो करता था कि वीडियो के कमेंट बॉक्स में आकर फेक आईडी से आपके जो फेवरेट यूट्यूबर्स है उसकी फेक आईडी से कमेंट करता था, अभी तो मैंने डिसेबल कर दिया है। तो अब वो कर रहा ही है कि आपको टेलीग्राम पे फंसाने की कोशिश कर रहा है, काफ़ी लोगों के साथ उसने किया है। तो ये चीज़ का ध्यान रखो कि मैं या आपका कोई भी फेवरेट यूट्यूबर आपको पर्सनली मैसेज नहीं करता है, आपका पोर्टफोलियो के बारे में जानकारी नहीं लेता है, क्योंकि इतना वक्त हम लोग के पास नहीं होता है। तो चलो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम आ गए फिर वापस चार्ट पर, वीकली चार्ट है और यहाँ पर मैं ये नहीं अभी डिस्क्लोज करूँगा कि किस स्क्रिप्ट का चार्ट है, किस Cryptocurrency का चार्ट है या किस Altcoins का चार्ट है। तो यहाँ पर एक छोटी सी मुख्तसर सी बात कर लेते हैं, मुख्तसर मीन्स छोटी सी बात, ठीक है। तो काफ़ी देखो प्राइस की अपडेट के साथ साथ ये चीज़ें भी समझना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है कि जैसे कि मैंने वीडियो को फर्स्ट पार्ट में आपको बोला स्कैमर के बारे में, तो वहाँ पर आपको स्कैमर के किसी भी देखो कोई भी किसी के भी कहने पर आपको कोई भी अपना कहीं पर भी फंड को ट्रांसफ़र नहीं करना है, कोई आईडी नहीं बनानी है, कोई लिंक शेयर नहीं करना है, ठीक है, और ना ही कोई लिंक को क्लिक करना है। तो इस चीज़ को ध्यान से समझ लो, सीख लो। उसके बाद दूसरी बात यह कि काफ़ी मार्केट में देखो Cryptocurrency काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक बना हुआ है पूरे होल वर्ल्ड में। तो यहाँ पर बेसिकली हो यह रहा है कि कुछ यूट्यूबर्स जो यूट्यूब पर यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं, जैसे अपना हमारा कंटेंट है Cryptocurrency स्टॉक मार्केट, उसी तरीके से काफ़ी यूट्यूबर्स का कंटेंट कुछ और होता है। तो बहुत से यूट्यूबर्स ऐसे होते हैं जो ट्रेंडिंग टॉपिक ढूंढते हैं, ट्रेंडिंग टॉपिक ढूंढ के उस पर थोड़ी बहुत जानकारी करके वो फिर आपको बताने लगते हैं। तो मेरी नज़र में दो तीन यूट्यूबर्स ऐसे हैं जिनका कंटेंट कुछ और है, लेकिन वो सिर्फ इस ट्रेंडिंग टॉपिक यानी Cryptocurrency जो ट्रेंडिंग कर रहा है पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में, जिस तरीके से प्राइस bitcoin का बाकी Cryptocurrencies का हाई पे हाई बना रहा है, तो वो उन्होंने कंटेंट पकड़ कर अब वो प्रेडिक्शन करना शुरू कर दिए, ठीक है। इस बुल रन में उन्होंने प्रेडिक्शन करना शुरू कर दिए। 2017 में भी दोस्तों इसी तरीके की कुछ कंडीशंस हुई थी कि जो नए थे बिगनर्स थे, काफ़ी हाइप था उस उस वक्त। bitcoin ने उन्नीस हज़ार यूएस डॉलर का हाई मारा था, एक ट्रेंडिंग टॉपिक बन गया था उस वक्त। तो उस वक्त भी कुछ इसी तरीके की कंडीशंस हुई थी। तो आपको समझना है, देखना है, देखो आपको जो फॉलो करना है उनको फॉलो करना है जिनका कंटेंट ट्रेडिंग है, cryptocurrency है, स्टॉक मार्केट है या फॉरेक्स मार्केट है। जो ट्रेडिंग की नॉलेज आपको देते हैं, प्राइस एक्शन बताते हैं, चार्ट पर आप जो पैटर्न्स बन रहे होते हैं वो बताते हैं, उनको फॉलो करना है, ठीक है। वहाँ पर हवा हवाई जो अपडेट्स कर रहे हैं उनसे दूर रहना है। तो आप समझ ही गए होंगे मैं यहाँ पर मैंने किन किन यूट्यूबर्स के बारे में बात करने की कोशिश की है। तो बेसिकली आपको उनको फॉलो करना है जिनको ट्रेडिंग की नॉलेज है, उनको फॉलो नहीं करना है जो ट्रेंडिंग टॉपिक पर वीडियोज़ बनाते हैं। तो चलो दोस्तों, यहाँ पर हो गई बकवास बहुत ज़्यादा, अब यहाँ पर करते हैं काम की बात। तो हम देखने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ पर हम दोस्तों देखने की कोशिश करते हैं कि ये एक अल्ट Coins का चार्ट है। जिस तरीके से आपने देखा होगा कि मार्केट में एक बड़े-बड़े, मतलब ये चार्ट को अगर देखा जाए कि जैसे कि ये इस तरह से शो कर रहा है नीचे के साइड, तो हमें ऑलमोस्ट जो चार्ट दिखाई पड़ रहे हैं मार्केट में बाकी cryptocurrencies के, वो कुछ इस तरह से दिखाई पड़ रहे हैं और ये उल्टा दिखाई पड़ रहा है। तो हमने यही कोशिश की है कि जिन cryptocurrencies में अभी उछाल उतना ज़्यादा नहीं आया है, हम उसको पकड़ने की कोशिश करेंगे और उसमें अर्निंग करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि दोस्तों ये जो बुल रन चल रहा है ना, इस बुल रन में जो बिल्कुल थर्ड क्लास भी टोकन होते हैं, इनको शिट कॉइन बोला जाता है, वो भी हिट कॉइन बन जाते हैं। लेकिन यहाँ पर देखो, मैंने इससे पहले डब्ल्यू आर एस के बारे में बोला था, काफ़ी नीचे पर था, तो आपने देखा कि शिट कॉइन हिट कॉइन बन गया, उसको लोग शिट कॉइन बोलने लगे थे। लेकिन मेरे हिसाब से वो शिट कॉइन नहीं है, अच्छा कॉन्सेप्ट है डब्ल्यू आर एक्स का। यहाँ पर हम दूसरी क्रिप्टो टोकन के बारे में बात कर रहे हैं जिसने भी उतना हाई नहीं बनाया, ठीक है। काफ़ी लोग फेडअप हैं, अगर इसको होल्ड करें तो फेडअप हैं, तो उनको फेडअप होने के दिन काफ़ी दूर होने वाले हैं, क्योंकि इसमें एक अच्छा राइज देखने को मिलेगा। कैसे मिलेगा, यहाँ पर कुछ लेवल्स को प्लॉट करूँगा, उसके बाद आपको वो चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी कि हाँ राइज क्यों मिल सकता है। बहुत अच्छे से समझाऊंगा, बहुत ही सिंपल तरह से समझाने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो बने रहना, कहीं मत जाना, वीडियो को ध्यान से देखना। दो मिनट के अंदर आपको पूरा चार्ट अच्छे समझ में आ जाएगा कि क्या हो रहा है और आगे क्या होने वाला है। तो दोस्तों काफ़ी आपके मन में ये हो रहा होगा कि यार भाई अभी तक ना स्क्रिप्ट का नाम बता रहे हैं, यानी कि Altcoins का नाम भी नहीं बता रहे हैं, लेवल्स भी नहीं लगा रहे हैं, तो लेवल्स लगा देता हूँ। ये देखो, देखो कुछ अलग तरीके से मैं, मुझे कुछ भी समझ लो, मैं कुछ अलग करता हूँ। मैं ट्रेडिंग भी जो करता हूँ ना, मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ कि मेरे एनालिसिस कुछ अलग तरह के होते हैं, मैं औरों की तरह नहीं हूँ, मैं कुछ डिफरेंट करने की कोशिश करता हूँ और ठीक करता हूँ। आप ऑलमोस्ट देखते हो कि प्रेडिक्शन भी ठीक निकलती है। मैं प्योर प्राइस एक्शन पे ट्रेडिंग करता हूँ, इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग बहुत कम करता हूँ, प्योर प्राइस एक्शन पे ट्रेडिंग करता हूँ। इंडिकेटर को उससे कंपेयर करता हूँ, लेकिन प्राइस एक्शन को मैं पहले महत्व देता हूँ। तो चलो यहाँ पर वो बात कभी बाद में कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम करते हैं काम की बात। देखो जब कोई चीज़ का ट्रेंड देखा जाता है तो उसके हाई पकड़े जाते हैं। तो देखो एक हाई, दूसरा हाई, तीसरा हाई, चौथा हाई, क्या लग रहा है? अगर यहाँ पर किसी बच्चे से भी एक लाइन खिंचवा दोगे इस तरह से तो क्या लगा? डाउन ट्रेंड, इसको बोलते हैं डाउन ट्रेंड। ठीक है, चलो अब देखो डाउन ट्रेंड जब ब्रेक होता है, आखिरी हाई ये था, यहाँ पर देखो इसने काफ़ी टाइम संघर्ष किया किया, इस बॉक्स में प्राइस चला गया, प्राइस ने ब्रेक कर दिया इसको। अभी जो गिरावट हुई प्राइस थोड़ा सा नीचे आया, इसी के ओ मतलब अपर बॉटम पर ये सपोर्ट ले रहा है, यानी रीटेस्ट कर रहा है। ठीक है, तो चलो देखो यहाँ पर बॉक्स के अंदर बॉक्स है। ठीक है, ये बॉक्स जो है मेन जो बड़ा बॉक्स है ये वीकली रेंज बनाए हुए है, छोटा बॉक्स जो है ये डेली रेंज बनाए हुए है। छोटे बॉक्स का ब्रेकआउट हुआ तो इसने बड़े बॉक्स यानी वीकली चार्ट के जो अपर लेवल था वहाँ तक जाकर टेस्ट किया, जो कि ये हाई था। आई बात समझ में? देखो ये जब ये इस तरीके से हाइज बना रहा था तो यहाँ पर ये चार हाइज ने लगातार यहाँ से यहाँ तक बनाए थे। यहाँ पर इस हाई का ब्रेकआउट हो गया, इस हाई तक प्राइस चला गया, नहीं ऊपर चल पाया, नीचे आ गया, सपोर्ट इस एरिया में ले रहा है। कहाँ ले रहा है? यहाँ पर ले रहा है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये जो एक जोन दिख रही है ना, एक जोन देखो यहाँ पर ऑरेंज कलर की एक जोन दिख रही है। वीकली कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोज कर जाती है, यहाँ पर देखना है, वीकली कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोज करती है या डेली कैंडल ले लेना, अगर इस लेवल के ऊपर क्लोज करती है तो यहाँ से यहाँ तक तो प्रॉफिट आग बंद करके देगा। ठीक है, छोटा प्रॉफिट नहीं होगा मेरे भाई। यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, ये देखो यहाँ पर देगा लगभग, अगर देगा तो 45% का प्रॉफिट देगा इस लेवल को छूने में। और एक चीज़ बताता हूँ, वीडियो पर देखते रहो, बने रहो। और इसका ऑल टाइम हाई भी काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ पर चार्ट पर थोड़ा सा कम है, लेकिन ऑल टाइम मेरे हाई मेरे ख्याल से इससे भी ज़्यादा ऑल टाइम हाई है। ठीक है, क्योंकि ये बाइनेंस एक्सचेंज का चार्ट है तो यहाँ पर जो ऑल टाइम हाई दिख रहा है तो इसमें कुछ फ़र्क हो सकता है, तो इसका कॉइन मार्केट कैप पर डेटा खंगाल लेना या कॉइन जीको डॉट कॉम पर देख लेना। तो यहाँ पर लगभग पंद्रह यूएस डॉलर का हाई दे रहा है, मेरे ख्याल से इसका इससे भी ज़्यादा है। तो खैर यहाँ पर अगर प्राइस इसको ब्रेक करता है ऊपर वाली लाइन को, ठीक है, देखो हमारी एंट्री यहाँ पे बन सकती है, इस जोन के ब्रेकआउट होने पर हमारी एंट्री बन सकती है, यहाँ तक हम प्रॉफिट लेकर निकल सकते हैं शॉर्ट टर्म में। और अगर थोड़ा सा हम और रिस्क लेते हैं तो यहाँ पर इस लेवल का ब्रेकआउट होने का वेट करेंगे तो हमें जो दूसरा जो दूसरा लेवल हमको मिल सकता है लगभग ये, ठीक है, 8.62।
तो अगर यहाँ पर हमारी एंट्री बनती है तो यहाँ पर ऑलमोस्ट 100 प्लस प्रॉफिट होगा। अब उसके बाद हम यहाँ से थोड़ा सा इसको ऊपर का लेवल देखते हैं, तो शायद मैंने नहीं लगाया हुआ या हट गया है, तो मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ तक प्राइस जा सकता है अगर रूल के हिसाब से ये ऊपर गया, क्योंकि इसने एक अपना ट्रेंड चेंज कर दिया है इस पॉइंट से। देखो इस पॉइंट से इसने अपना एक ट्रेंड चेंज कर दिया है। अब देखो मैं लेवल्स आपको बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आपके समझ में आ गया कि ये पॉइंट पर अगर हम एंट्री बनाते हैं इस पॉइंट पर, तो यहाँ तक पहला टारगेट होगा, ये दूसरा टारगेट होगा, ये तीसरा टारगेट होगा। और अगर हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर लेते हैं तो आपके होश उड़ जाएंगे कि ये 65 यूएस डॉलर तक भी जा सकता है। और अब इसका नाम बताने का वक्त आ गया, देख सकते हैं कि 64 का लेवल निकल कर आ रहा है। अगर एक कायदे सब ट्रेंड में आता है, क्योंकि काफ़ी वक्त से एक डाउन ट्रेंड में है, इसने अपना ट्रेंड को चेंज किया है और अब इसके ट्रेंड को जो चेंज हुआ है, ज़्यादा ऊपर नीचे प्राइस ज़्यादा नहीं हुआ है, थोड़ा सा एक हाई को तोड़कर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने लेवल्स आपको दिखा दिए हैं। अब इस Cryptocurrency का नाम बता देते हैं, तो इसकी कॉइन मार्केट कैप पर रैंक है 24 कॉइन जीको डॉट कॉम पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी एक बड़ी मार्केट कैपिटल है और जी हाँ दोस्तों, यूएस। इसका नाम नहीं लिया जाता, इसको एक शिट कॉइन बोला जाता है कि बोला जाता है कि इसमें कुछ रिटर्न्स वगैरह नहीं मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों इस तरह से अब इसने अपने ट्रेंड को चेंज कर दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान से देखना और इस पर थोड़ी बहुत एंट्री बना सकते हो, लेकिन यहाँ पर किसी को भी बाई या सेल करने की सलाह नहीं है। जो करो खुद की मर्ज़ी से करो, क्योंकि मैं आपके प्रॉफिट का या आपके लॉस का कहीं से भी जिम्मेदार नहीं हूँ, ना ही मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र हूँ। मैं अपनी निजी रिसर्च जो होती है वो आप तक पहुँचा देता हूँ। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और यहाँ पर मुझको दो इजाज़त, चलता हूँ, नेक्स्ट अपडेट में मिलने की कोशिश करता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।